पर नए है और फिर आपने बेल आइकन प्रस किरती है तो वो ज़रूर कर दें ताकि आपको नए वीडियो के सूचना प्राप्त होती रहें आज पहले हम कुछ कॉमेंट्स लेंगे क्योंकि बहुत अच्छी चीजें कभी-कभी हमारे जो मेरे मस्तिश्क्र से स्लिप हो जाती है जो मैं बता नहीं पाता लोगों को क्योंकि बहुत सारी चीज़ें दिमाग में चलती रहती है जब मैं किसी स्टॉक के बारे में पढ़के वीवर सेंग उन्हें बड़े अच्छे कॉमेंट्स दी जैसे कि विक्तरम सिंग नहीं आपे कहा कि भाया एलेक्शन की वजह से नहीं मतला हमने मैंशन किया था कि यस बैंक में जो गिरावट आ रही है सारे सेक्टर्स या सारे स्टॉक्स में लगातार गिरावट है से इन्स सारे चीजें दस चीजें लेकर चलते हैं तब जाके समझ में आता है कि क्यों और प्लस पर्टिकुलर जो बैंक का स्टॉक है या जो बैंक है उस पे भी बहुत सारी निउसे होती है बुरी खबरे होती उनकी रिजल्स होते है उनका मैनेजमेंट होता इस वजह से उन पर दोनों कंट्रीज का जगडा चला तो इलेक्शन रिजल्स के बाद भी गिरेगा मार्केट और अभी नस्दाक वगेरा हर कंट्रीज का गिर रहा है इस वजह से तो जो ग्लोबल मार्केट है नो डाउट वहां भी थोड़ा सा गिरावट चल रही है इस वजह से भारती बाज भी नहीं पसंद करता है इनका कहना है कि जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो अपना पोर्टफोलियो डाउंसाइड देखना नहीं पसंद करते है इसलिए वो बिकवाली कर रहे है इस तरीके से में बहुत अच्छा कहा है आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं कॉमेंट सेक्शन म अच्छा ने बताया एक चीज़ और और अविसली एरान चाइना यूएस ट्रेड वर चली रहा है जियोती प्रकार जी ने का कि नथिंट वरी यस बैंक लिंप इस गूर्ट इस टॉक बट अंडर गोज इन बैट टाइम स्पीरियर्ट अफ्कोर्स इनका भी कहना सही है कि को कोई भी कमपनी होती ही कोई भी बैंक होता है तो एक समय ऐसा आता है जब उसका बुरा समय आता है तो लोग उससे घबरा के भागने लगते जब कि उसके साथ खड़े रहने का समय है उसके साथ खड़े रहे है और थोड़ा से इनवेस्ट करते है और थोड़ा सपोर्ट करत तो बहुत सही जी उतिव साब और आपने कहा कि welcome back, thank you, आप हमारा regular weaver है, धन्यवाद, और sir इस्टलाइट केक क्यों गिर रहा है, तो जरूर इस पे भी मैं वीडियो बनाने कोशिश करूँगा, बहुत दोस्तों, comment selection is not the only reason, यहाँ पे राजजन छेत्री साब ने कहा है, US-China trade of course you are right, very good video sir, thank you, sir please scores limited का बिलकुल बनाते हैं, scores का भी बनाते हैं, thank you, पतवाजी, और चलिए आज हम इस company के बारे में बात करेंगा, इस stock के बारे में बात करेंगे, ITC Limited, और ITC Limited के कुछ में बड़ी चीज़े बताने से पहले उसकी website पर चलेंगे, क्योंकि बहुत सारे products बनाती है, तो इस वज़े थोड़ा सा उनकी website पर जाके basic चीज़े बता देता हूं, ताकि अगर वीवर हमारे वीडियो में complete चीज़े ना पाएं, तो website पर विजिट करके हर चीज उपलब्द होती ही, उनके financial results भी होते हैं, उनके products भी होते हैं, उनका management भी होता है, everything उनको chips, ads वगरा खुब देखते हैं, खाया भी होगा आपने, masala mixes, chutneys, और यह सारे, यह पीज, noodles और natural juices, tetra pack में जो हैं, और mouth fresher, mintos, toffees हैं, और gums है, chewing gums है, luxury chocolates है, बेतरी बेतिन प्रोड़क्ट्स हैं, और gourmet coffee हैं, wonders milk हैं, और blended spice and frozen prawns, potatoes, यहां पे देखियो perfumes हैं, और premium skin care, shower gels, bathing bars, face washes, we well soaps and body washes, कितने सारे products हैं, जो घर-घर में प्रयूप्त किये जाते हैं, perfume spray, soaps and shampoos, savalon, aftershare and prickly heart powder, prickly heart powder, chamise, cream and wills lifestyle, stationeries के जो projects हैं, वो भी paper craft ये बनाते हैं, और match boxes, अगरबत्ती, मंगलदीप, match boxes, और जो इनका major segment है, cigarette की company है, basically, तो cigarette भी ये produce करते हैं, और बड़े निर्माता हैं भारत में, और आपको पता है कि इनसान जो cigarette पीता है, क्या वो कभी छोड़ सकता है, चलो कुछ लोग छोड़ भी देते हैं, लेकिन पीने वाले चाहे, government कितना भी tax लगा रहे हैं, कितना भी disclaimer दे दे कि cancer होता है, लेकिन लोग छोड़ते ही नहीं है, जबकि मैं खुद नहीं पीता supporter नहीं हूँ, लेकिन हम तो खायर investor हैं, हम उस दिशा में सोच रहे हैं, कि चलो ठीक है, इनको क्या company हमेशा चलती रह गी, 1908 की company है, और आजादी से पहले कि हम पैदा भी नहीं हुए थे, तो आने वाली पीडिया भी इनके products खाती रहेगी, आप समझ के चलिए, अब इस company में ज्यादा बताने कि मुझे जरूद नहीं पड़ेगी, आप समझ गए होंगे, आईए देख लेते हैं basic चीज, पहल और 52 week low जो बनाया था 269 रुपए और high था 325 रुपए, और हम यहाँ पे देख लेते हैं कि market cap है, इसका 3,64,142 करोड का face value एक की है, और जिनोंने 6 महने पहले पैसे लगाया थे, उनको 76% का return है, जिनोंने 1 साल पहले पैसे लगाया थे, उनको 14.36% का return है, P ratio 28.92 की EPS earning per share है, 10 रुपए 27 पैसे है, price to book 6.10 का, deliverable 66.91% का, dividend yield, dividend paying stock है, 1.94% का, अब हम return भी दिखाएंगे आपको, तो देखी, excellent quality की company है, यह आंधी, तूफान, फानी, चक्रवात, अगर आपने इस company में पैसा लगाया है, तो आपका पैसा कभी बहुत ज़्यादा टूटेगा नहीं, यह ऐसी दिगज कमपनिया, हाथी कमपनिया हैं, कि पीछे नहीं हटती, भाई यह धीरे धीरे चलती रहती हैं, आपको return देती रहती हैं, bonus के माध्यम से, और dividend के माध्यम से, प्लस स्टॉक प्राइस जो बढ़ता रहता है, अभी फिलाल इस स्टॉक में बहुत ज़्यादा return तो नहीं दिये हैं, जो हम पिछले सा 10 सालों का return दिखाएंगे, लेकिन कभी भी जोगे दिगज चल निकले, क्योंकि इनकों ने अभी प्रोडक्स में बहुत सुधार किये हैं, बहुत सारे launches किये हैं, तो आने वाले सबह में हम बहुत उम्मीद करते हैं, स्टॉक से, दिगज कंपनी है ITC, तो आपको अच्छा return मिल सकता है, सेफ गेम है, अगर इसमें आप पैसा लगाते हैं, तो sales growth है देखिए, 5 years average 6.24% की, EBIT growth है 5 years 6.72% की, और हम देख लेते हैं, ROC है 47.25% की, ROE देखिए 25.54% की है, और इनके हम results भी बताते हैं, जो Q4 के आये हुए हैं, तो पहले हम देख लेते हैं, returns, returns में हम चलते हैं, तो 10 सालों में इसने दिया है, 373% के आसपास, पहुने 400 के आसपास return तो अच्छा है, और 5 सालों में थोड़ा साथ कम है, क्योंकि 23% के ही return है, और 4 सालों में 35% के return है, 3 सालों में 33% के return है, 2 सालों में 3% के आसपास return है, एक सालों में 2% पहुने 3% के असपास रिटन है यह तिल डेट में भी 4% और 6 मंत में 6.37% के रिटन है 3 मंस में 5.10% के रिटन है 1 मंत से और 1 वीक और 1 दे में लगातार थोड़े से नेगेटिव में थोड़े से ज्यादा नहीं और हम शेर होल्डिंग प्रेटन में चलते होती हैं अपर मोटर्स के पास 0 है लेकिन फाई आई ज्यारा सो अठ्रा फॉर्म इंस्टिटूशनल इनिस्टर्स अभी भी इसमें बने हुए हैं ठिके हुए हैं 17.04% की इनकी होल्डिंग है इनके पास जबर्दस्त है तो यह रहे और कोई इनकी होल्डिंग है और डिविडेंट देखिये 5 रुपे 15 पैसे पर शेर के इसाब से में 25 में 2018 को लाज्ट ट्रेव दिया था अब भी देगी आगे भी देती रहेगी और अपनी इंडस्ट्री में फर्स नंबर है और 1910 से मैंने 1818 बोला था 1910 से यह काम कर रही तो आप सोचिए 100 साल से ज्यादा से आ रही है कंपनी आपको प्रोड़क्ट खिलाते आ रही है अब हम सीधे फनेंशल पर चलेंगे माफिच चाहेंगे डिलिक लिए देखें बैलेंश येट पर यहाँ पर करजा बहुत ही कम है करजा ना के बराबर है आप मत देखें क्योंकि देखें नेट प्रॉफिट ही इनका इतना है तो करजा कोई माइन ने रखता जून 18 में जहां इनके नेट सेल्स थी 10,554 करोड की वहीं सिप्तंबर 18 में होगी 10,851 करोड की और दिसंबर 18 में होगी 11,136 करोड की और मार्च 19 के हो गई आपको 11,850 करोड की वहीं पे नेट प्रॉफिट में अगर हम चलते हैं तो जून 18 में जो थी 2,888 करोड की नेट प्रॉफिट था सब कुछ लेन देने के बाद जो बचा सब्तंबर 18 में होगी 2954 करोड की और दिसंबर 18 में होगी 329 करोड की और लगातार ग्रोथ के साथ मार्च 19 में भी 3,481 करोड की तो देखिए यहां पे भी लगातार ग्रोथ है profit में भी और net sales में भी लगातार growth है है ना तो जबरदस्त company हैं दोस्तो return भी हमने दिखा दिये तो मैं तो यही आपको कहूँगा कि अगर आप safe side game खिला चाहते तो अपने portfolio में ऐसे stocks भी रखिए ताकि आपको भविश में अच्छे return में मिल सके और आपका पैसे कभी डूबने का कोई खात्रा नहीं रहेगा दिखेज company हैं और यहीं पर वीडियो में wind up करना चाहूँगा और कोई भी stock लेने से पहले आप मैं एक disclaimer देना चाहूँगा आप financial advisor जरूर मश्वरा करें thanks for watching this video मने रहे हमार साथ